वेलकम टिस्ट्वेंट टिटोरियल आम शाइस्ता खान प्रीज लाइक और सब्सक्राइब आज चैनल तुदेश टॉपिक इस टर्म रिलेटेट टो स्फेरिकल मिरर्स जैसा कि हमने अपने प्रीविस क्लास में इसको डिसकस किया था कि स्फेरिकल मिरर क्या होते हैं वो कितने को स्ट्रेक्चर होता इस जब इनर पार्ट जो है वह एक अधर वहता है और जो आटेरर फार्ट हुए को मैं कमर्ण केृदे ठीक है और इस दूसरे तरफ, जब हम इसका इनर पार्ट को क्या करते हैं, पॉलिश कर देते हैं, और आउटर पार्ट क्या होता है, रिफ्लेक्टिंग सर्फेस होता है, वैसे करव स्ट्रक्चर को हम क्या करते हैं, convex mirror कहते हैं ठीक है तो उसके कुछ terms भी है आईए पहले हम उसको discuss करते हैं तो पहले हम करेंगे concave mirror के लिए ठीक है तो कौन-कौन से terms है जिनको हम यहाँ पर आठ discuss करेंगे एक है first is center of curvature, second is radius of curvature, third is aperture, fourth is pole and fifth is principle axis तो first क्या है center of curvature मत्तब जो curve structure है जो curve है उसका center तो यह जो concave mirror है यह किसका पाठ है एक hollow sphere का पाठ है तेक या कोई भी ऐसा structure, कोई भी structure हो वो उसका क्या होता है या कोई भी shape हो उसका क्या होता है एक center होता है तो यह जो hollow sphere है इसका भी क्या होगा एक center होगा तो जब यह concave mirror इसका पाठ था hollow sphere का यह जब पाठ था इससे जब यह अलग नहीं हुआ था तब इसका center क्या था C तो जब इसको हमने काट के अलग कर लिया तब भी इसका center क्या होगा C जो hollow sphere का center होगा जो hollow sphere का center होगा वही center जो है इस concave mirror का भी होगा ठीक है क्योंकि क्या कि यह जो concave mirror है यह इस hollow sphere का ही तो पाठ है ठीक है तो जो center होगा जो hollow sphere का center होगा वही center इस concave mirror का भी होगा क्योंकि ये concave mirror उसी hollow sphere का part था ठीक है अगर कोई भी structure ऐसे है तो अगर इसका center जो है वो इसके mid में है ठीक है और अगर हमने इसको cut करके निकाल लिया तब भी इसका center वही होगा जिसका वो part था ठीक है तो इस curve surface का यह यह concave mirror का center क्या होगा c जो उस hollow sphere का center था ठीक है center of curvature क्या हुआ यह clear हुआ center of curvature क्या होगा जो center उस hollow sphere का होगा वही center इस curve surface का यह concave mirror का भी होगा क्यूंकि यह उस hollow sphere का ही part है ठीक है second is radius of curvature यह जो curve surface है अब इसका radius फिर से वही बात आ गई कि जो इस hollow sphere का जो radius होगा वही radius इस curvature का भी होगा इस curve surface का भी होगा ठीक है क्यूंकि कोई भी radius होता है और उसी के along क्या होता है उसी radius के along हम क्या करते है एक circle form करते है ठीक है तो जो एक hollow sphere था उसका भी एक radius होगा ठीक वही radius अगर हम इसको cut करके अलग कर भी लेते हैं तब भी क्या होगा वही radius होगा जो उस hollow sphere का radius था तो मैं यह जो curve surface है उसका भी सेम रेडियस होगा जो उस hollow sphere का radius था it means radius of curvature ठीक और radius of curvature क्या होता है center से center से और उस curve तक की क्या distance क्या होता है center जो उस curve surface का या concave mirror का जो center है उस center से लेकर उस curve surface तक की distance को हम क्या बोलेंगे radius of curvature ठीक है c से लेकर यहां तक की distance को हम क्या बोलेंगे radius of curvature ठीक है समझ में आया center क्या है curve surface का जो hollow sphere था उसका जो center था वही center क्या होगा इस curve surface का भी center होगा it means center c ठीक है उसके बाद radius of curvature radius of curvature क्या होगा जो उस hollow sphere का radius होगा वही radius क्या है इस curve surface का भी same radius होगा और radius क्या होता है center से वो curve surface तक की जो distance होगी वो क्या होगी radius ठीक है उसके बाद आता है aperture aperture क्या है यह जो यह जो area है यह जो reflecting surface है यह mm- वही क्या होगा aperture वही क्या होगा जो length होगी reflecting surface की जितनी वही क्या होगा उसका aperture हो जाएगा मेली क्या होगा size जो convex mirror का जो size होगा reflecting surface का वही क्या होगा aperture मतलब mm- क्या होगा mm- वो हो जाएगा उसका aperture यह इतना distance जो है इतना distance वह हो जाएगा उस जो concave mirror है उसका यह हो जाएगा aperture मतलब जितना भी उसका अगर यह है concave mirror ठीक है तो यह जो reflecting surface है इसका जो distance यह इसकी जो length होगी जितनी भी वह उसका क्या हो जाएगा aperture हो जाएगा ठीक है यह आगे समझ में अब है pole pole क्या होगा pole उस aperture का या उस concave mirror का जो center point होगा वो क्या कहलाएगा pole कहलाएगा जो उस concave mirror का या उस aperture का जो center point होगा वो क्या कहलाएगा pole कहलाएगा उस concave mirror का क्या कहलाएगा pole कहलाएगा ठीक है center point of aperture और a center point of curved surface is called pole ठीक है यह हो गया अब आगे principle axis प्रिंस्पल एक्सेस क्या है ऐसी straight line क्या है ऐसी straight line जो center से और pole से होकर जाती है उसको हम क्या बोलेंगे principle axis क्या बोलेंगे हम principle axis ऐसी straight line जो की center point से उस concave mirror का या उस curved surface के center और pole से होकर गुजरती हो या pole और center से होकर जाती हो वो line वो straight line क्या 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 तो यह क्या हुआ, यह हो गई principal axis, ठीक है, principal axis पता चल गया, pole पता चल गया, the center point of the curve surface is called pole, फिर उसके बाद radius of curvature पता चल गया, वो क्या है, जो hollow sphere का जो radius होगा, वही radius जो है, उस curve surface का भी radius होगा, और क्योंकि वो curve surface का radius है, इसलिए वो क्या है, radius of curvature को बोलेंगे, aperture क्या होगा, जो length होगी, reflecting surface की, वही क्या होगा, उसका aperture होगा, ठीक है, उसके बाद center of curvature क्या होगा, जो hollow sphere का, जो hollow sphere का center होगा, वही उसका surface का भी center होगा, और उसको हम बोलेंगे center of curvature, ठीक है, तो यह तो हमने किस के लिए पढ़ा, concave mirror के लिए, अब हम किस के लिए पढ़ेंगे, convex mirror के लिए, ठीक है, अब हम किस के लिए करेंगे, convex mirror के लिए, तो पहले convex mirror के लिए, जिसका outer surface क्या होता है, reflecting होता है, जिसका outer surface क्या होता है, reflecting होता है, inner surface क्या होता है, non-reflecting और polished surface होता है, ठीक है, अब convex mirror के लिए, जो center of curvature होगा, वही center of curvature होगा, जो hollow sphere था, उसका जो center of curvature होगा, वही center of curvature क्या होगा, वही center क्या होगा, convex mirror का भी होगा, ठीक है, जो center, इस sphere, जो hollow sphere था, उसका जो center होगा, वही center, इस convex mirror का भी होगा, क्यूंकि, क्यूंकि, ये जो convex mirror है, ये जो curve surface है, ये उस hollow sphere का ही part है, ठीक है, अब आप एक चीज़ ध्यान से आगर देखेंगे, तो आपको पदा चलेगा, कि, जो concave mirror में, concave mirror में, जो center था, वो front of the reflecting surface था, जो concave mirror में, जो center था, वो क्या था, reflecting surface के front में था, but, in case of convex mirror, जो center है, वो reflecting surface के behind है, क्या है, वो reflecting surface के behind है, ठीक है, convex mirror में, center of curvature, जो होगा, वो reflecting surface के behind में होगा, और, जो concave mirror है, उसमें, जो center of curvature होगा, वो concave mirror के front में होगा, ठीक है, यह, एच छोटा सा difference है, ठीक, radius of curvature, जो radius, वो hollow sphere का होगा, वही radius, इस convex mirror के, रखा भी होगा, और, इस convex mirror के, radius को, हम क्या बोलेंगे, radius of curvature, ठीक है, उसका भी, radius of curvature क्या होगा, center point से, उसका surface तक ही, distance को, हम क्या बोलेंगे, radius, ठीक है, उसके बाद आया, aperture, अपर्चर, यह, जो, reflecting surface है, यह, यह, एम, एम, डेश, यह, जो, reflecting surface का, जो area है, जो length है, इसकी, वही क्या होगा, aperture, ठीक है, वही क्या होगा, aperture, हमको aperture से मतलब है, कि, जो, reflecting surface है, उसके height से, यह, जितना बड़ा है, reflecting surface, वही क्या होगा, उसका, aperture होगा, उसके non-reflecting surface है, हमें, कोई मतलब नहीं है, वो aperture नहीं होता है, reflecting surface का, जो, length होती है, जितना बड़ा, उसका area होता है, जितना बड़ा, उसका surface होता है, वही क्या होता है, aperture होता है, ठीक है, M, M' is called aperture, ठीक, उसके बाद pole, the center point of convex mirror, या, the center point of aperture is called pole, ठीक है, is called pole, उसके बाद principal axis, एसी straight line, जो pole और center से, होकर जाए, जो pole और center के थूँ जाए, वो straight line, क्या कहलाएगी, principle axis, क्या कहलाएगी, principle axis, ठीक है, सब कुछ, जैसे concave mirror के लिए था, वही, वैसा ही, convex mirror के लिए भी रहेगा, same चीज, क्यूंकि, वो concave mirror जो था, वो भी उस hollow sphere का पार्ट था, और यह जो convex mirror है, यह भी उस hollow sphere का ही पार्ट है, ठीक है, यहाँ पर यह, जो terms related to spherical mirror है, यह यहाँ तक आपको समझ में आ गया, अगर आपको कोई भी इसमें doubt हो, तो please हमें comment section में no doubt करीगा, हम उसको try करेंगे, कि हम उसको clear कर सकें, thank you so much,